दिल थाम कर बैठिये दोस्तों, मंत्री चे हमारे बीच आ चुके हैं, अब वो एक बाग फिर रावन को तीर मात कर हलसार की तरह पुराई पर जीत हासिल करेंगे तू मारेगा मुझे, तुम सब यहां मुझे मारने कटा हुए हो, अरा तुम्हारा खुद का कोई इमान धरम नहीं है, तुम मारोगे मुझे, और एक बात बता, पिछले साल तो कोई और आया था मारने मुझे, इस बार वो नहीं आया? तुम सब अंदर से एक जैसे के जैसे हो, ठीक बीड़े कटी हुई है मुझे मारने के लिए आज, मैं माता सीता को लेकर गया था, इसलिए मारने के लिए एक कटी हो है ना तुम सब आज, हाँ मैं मानता हूं मेरी गलती, लेकिन माता सीता को किसी कारागरा मैं नहीं, सबसे उत्तम वाटी गाती उसमें रखा था मैंने और हाथ लगाना तो दूर गलत नजर से देखा तक नहीं था मैंने माता सीता को और तुम्हारे हैं चोटी-चोटी बच्चियों को दरिंदे उठा कर लेकर चले जाते हैं उनके साथ रेप करते हैं उनको तो तुमने कभी ऐसे खट तो बता मैं तो सभी वेद और ग्रंतों का ज्याता हूं तूने कौन सी वेद ग्रंत या पुस्तक पढ़ी है मुझे ये बता पांचुई फेल मेरे समक्ष वोलेगा तू चुप चाप खड़ा दू देख मुझे ना किवल संगीत का शौक है बलकि सभी रागों का सुरों का वाद्ययंत्रों का ज्यान भी है तुझे क्या ज्यान है वाद्ययंत्रों के बारे में यह मारने आया है मुझे अब तुम लोग सुनो मेरे जैसा मादेव का भक्त ना तो कोई हुआ है ना मेरे जैसा मादेव की बक्ति किसी ने की है और तुम लोग तुम्हारा भी कोई जमी हैं क्या हुआ गुसा रहा है मेरे उपपर तुम लोग मेरे बारे में क्या सोच तो मुझे कुछ फार्ट ने पड़ता लेकिन एक बात कान खोल के सुनलो मैं चाहिए कैसा भी हूँ लेकिन तुम्हार इस मंत्री जैसा कदापी नहीं हूं मैं मेरे राजपाठ में जनता प्रसंद रहती थी खुश रखता था मैं उन्हें इसकी तरह पठाकों की चोरी कभी नहीं की मैंने बोलू बतादू सभी को ये दुष्ट ये तुम्हारा मंत्री दुष्ट एक नंबर का ये काग्जों में लिखता है कि रावन दर्न के लिए 50 पेटी प कहां हुई कहां हुई कहां हुई बुराई पर अच्छाएगी जीत जब तक तुम्हारे मन में चोरी गद्दारी लालच वासना द्वेश एहंकार जैसी भावनाय जीवित है बुराई कैसे मरेगी बुराई मरी नहीं सकती तुम लोग मुझे खत्म करना आयो ना अरह मेरा ख जलाना है तो अपने अंदर छुपे रावन को जला उसको मारो सच्चाई और अच्छाई को अपना लो बुराई अपने आप खत्म हो जाएगी और तुम मुझे जलाने के उद्देशे से ही आये हो तो मैं तुम्हें बता दू कि सिर्फ छोटे बच्चे ही आज की तारिक मे लालच खणा वासना दूश एंकार जैसी भावनाय नहीं है असल में वह हैं इश्वर का स्वरूप ए लड़के लगा दे आग फिर से जला दे अगले साल फिर आऊंगा मैं जलने के लिए लेकिन अगले साल मैं देखूंगा कि आप लोगों ने अपने अंदर के रावन जला इंदर कि लेकिन देखूंगे लेकिन और पावन ओेखूंगे लेकि में इचिड़ को खेरी लेकिन अगले साल में देखूंगे।